Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ कंपनीज के बारे में जो पीएसयूज हैं, सरकारी कंपनीज हैं और ड्यूरिंग द पेंडेमिक ये बहुत ज़्यादा नीचे आ गई थी, लेकिन इनमें वैल्यू बाइंग है सब में अच्छी सी और ये प्री पेंडेमिक लेवल पर कभी भी जा सकती हैं। तो यहाँ से इनमें बहुत अच्छी ग्रोथ नजर आती है। ये चार कंपनीज हैं, मैं चार कंपनीज के बारे में आपको बताने वाला हूं, तो एक एक करके चारों के बारे में देख लेंगे। देखो यहाँ पर ये पॉइंट होता है कि आ, आ, हमेशा हमें ब्लू चिप कंपनीज ही देखनी चाहिए। ब्लू चिप कंपनीज का मतलब क्या है, जो हमें स्टेबिलिटी दे सकें और जहां से ऊपर जाने का जो स्कोप है वो हमें साफ-साफ नजर आए। हमारे पास रीजंस होने चाहिए एवरी टाइम कि ये कंपनी ऊपर क्यों जाएगी, इसका बिजनेस आने वाले टाइम में क्यों बढ़ेगा, या फिर ये इतना ज्यादा जो नीचे आ गया है ये वापस से नॉर्मल प्राइस पर क्यों जाएगा। तो यहां पर दो तरह की कंपनीज होती हैं। एक वो कंपनी होती है जिसका हमें पता है कि अगले 10 साल में 20 साल तक इनकी लगातार ग्रोथ होनी है, और दूसरी वो कंपनीज होती हैं जिनका बहुत ज्यादा ग्रोथ का तो 20 साल का नहीं पता, लेकिन ये पता है कि ये यहां पर तो नहीं रुकेगा, ये जो इनकी सेल्स कम हुई है या फिर जो नेट प्रॉफिट कम हुए हैं या फिर जो शेयर प्राइस नीचे आया है ये वापस से नॉर्मल प्राइस तक तो आ ही जाएगा। तो अब यहां पर जो ये चार कंपनीज हैं ये वही कंपनीज हैं। 20 साल तक का तो हमें नहीं पता कि 20 साल में क्या होगा, लेकिन ये वापस से नॉर्मल जरूर हो जाएंगी। तो बहुत ज्यादा डाउन आ गई है, बहुत ज्यादा पैसिमिज्म आ गया है, चीजें वापस से नॉर्मल शुरू होनी शुरू हो गई हैं। पेंडेमिक के बाद से जो इनमें गिरावट आई थी इनकी कंजम्पशन में, चीजें वापस से ठीक होनी शुरू हो गई हैं और तो शेयर प्राइस भी वापस से ठीक होना बिल्कुल जरूरी है। तो यहाँ पर एक एक करके चार कंपनीज के बारे में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले है यहाँ पर हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। ये कंपनी ऑयल डिस्ट्रीब्यूशन में है, इनके पेट्रोल पंप्स हैं, तो जो डीजल एंड पेट्रोल का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो ये कंपनीज करती हैं। और इन कंपनीज की अगर हम बात करें तो अगर इनके फंडामेंटल्स की बात करें तो बिजनेस का तो हमें देखो पता ही है कि एक ऐसा रेगुलर बिजनेस है जिनकी डिमांड आने वाले टाइम में फिलहाल तो बढ़नी है। अब आप जितनी मर्जी हम बात कर लें यहाँ पर कि इंडिया में भी कारों की सेल्स जो है आने वाले टाइम में वो बहुत ज़्यादा बैटरीज वाली होने वाली है और जो फॉसिल फ्यूल है उसकी डिमांड कम होने वाली है। तो देखो फॉसिल फ्यूल की डिमांड परसेंटेज कम टर्म्स में तो हो सकता है कि थोड़ी सी कम हो जाए, लेकिन एब्सोल्यूट टर्म्स में अभी बहुत ज्यादा डिमांड है। अगले 20-30 साल तक भी पेट्रोल और डीजल उतना हमारा लगातार बढ़ते ही जाना है, कंजम्पशन लगातार बढ़ती ही जानी है। जैसे मैंने पहले भी बहुत बार बताया था, काफी लोग ये बातें कर रहे हैं आने वाले टाइम में बैटरीज की गाड़ियां आएंगी, बैटरीज की गाड़ियां आएंगी। तो एक चीज मैं बता दूं, जो बैटरीज की गाड़ियां भी आएंगी ना, तो बैटरी को जो चार्ज करने वाले स्टेशन होंगे वो भी हिंदुस्तान पेट्रोलियम के और इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के और बीपीसीएल के ही होंगे, इन्हीं के होंगे, वो भी किसी और अलग से नहीं लगने वाले हैं, क्योंकि ये चीज वहां पर ऑलरेडी है। तो उनको करना क्या है, सिर्फ चार्जिंग स्टेशन लगाने, चार्जिंग स्टेशन में सिर्फ 4-5 जगह इन्होंने अपने बैटरी के चार्जिंग पॉइंट्स लगाने और यही लोग उस काम को करने वाले हैं। आ, मेरा मानना ऐसा है। दूसरा पॉइंट ये है कि ऐसा नहीं है कि इमीडिएटली अगले साल से सारी पेट्रोल और डीजल की गाड़ियां खत्म हो जाएंगी और कल से सारी की सारी बैटरी ऑपरेटेड गाड़ियां चलने लगेंगी। देखो ये इतना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन है, कि अगर हम यूएस की भी बात करें ना, जहां पर टेस्ला जैसी कंपनीज फुल स्विंग में काम कर रही है, वहां पर भी ये चीज एकदम से चेंज नहीं हो पाई है। वहां पर भी अभी भी नाइन्टी परसेंट गाड़ियां पेट्रोल और डीजल पर ही चल रही हैं। तो ये चीजें एकदम से नहीं हो सकती। और इंडिया में जहां अभी पर कैपिटा अगर हम कारों की और व्हीकल्स की सेल्स देखें तो वो इतनी कम है कि यहां से बहुत बड़ा नंबर आना है और जो एब्सोल्यूट टर्म्स में यहां से ग्रोथ है वो अभी कम नहीं होनी है। तो ये सोचने की बिल्कुल बात ही नहीं है कि अब यहां पर इन कंपनीज की ग्रोथ नहीं रही है, इनका कोई फ्यूचर नहीं है। अब से 40 साल बाद क्या होगा, 30 साल बाद क्या होगा, वो कहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन अगले 10 साल में इनमें क्या ग्रोथ आएगी, क्या हम और ज्यादा फ्यूल कंज्यूम कर रहे होंगे, मैं पेट्रोल और डीजल की ही बात कर रहा हूं, तो ऑफकोर्स यस हम ज्यादा ही फ्यूल कंज्यूम कर रहे होंगे, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। तो जब हिंदुस्तान पेट्रोलियम की बात करते हैं तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम आ, सरकारी कंपनी है, अभी 4.54 के पीई पर चल रही है, सिर्फ और सिर्फ साढ़े चार के पीई पर। इतनी सस्ती चीजें रुकती नहीं है। और अगर हम इनके कंजम्पशन की बात करें, वापस से क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें, तो सिर्फ और सिर्फ मार्च में ये कंपनी लॉस में आई थी, उससे पहले ना कभी लॉस में थी नेट प्रॉफिट में और ना ही अभी लॉस में है। और पिछले दो क्वार्टर का जो नेट प्रॉफिट है ना, वो पिछले सारे क्वार्टर्स में सबसे ज्यादा है। तो ये चीज अपने आप में बहुत अच्छी होती है। जो सेल्स में डिप आया था वो सेल्स का डिप ठीक होना शुरू हो गया है। सितंबर क्वार्टर में वापस से सेल्स ठीक होनी शुरू हो गई है। और अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की बात करें तो यहां से भी चीजें देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिटेबिलिटी लगातार बढ़ी ही है इन कंपनीज की। पिछले 12 महीने का जो नेट प्रॉफिट है 6228 करोड़ है, 6228 करोड़ है, जो अपने आप में बहुत ज्यादा है। मैं यहां पर बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा हर एक कंपनी में। तो ये चीजें अब जैसे, क्योंकि मैं आपको पहले भी सिखा चुका हूं कि किस तरीके से बैलेंस शीट वगैरह को एनालाइज करते हैं, तो वो आप यहां पर सीखना खुद से भी शुरू कर सकते हैं। अगर हम यहां पर लोन की भी बात करें, बोरोइंग की बात करें, तो पिछले छह महीने में जो बोरोइंग 44,000 करोड़ थी सितंबर 2020 में, वो कम होकर 30,000 करोड़ हो गई है। तो यहां पर इन्होंने 14,000 करोड़ का लोन रिपेमेंट कर दिया है। और जो cash flow from operating activities है ये आज तक हमेशा से प्लस में रहा है, जो अपने आप में बहुत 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 अच्छी बात है। पब्लिक के पास जो शेयर होल्डिंग है वो सिर्फ 11% है, बाकी इंस्टीट्यूशंस के पास और गवर्नमेंट के पास है। तो सारी चीजें अच्छी हैं। अब अगर चार्ट पैटर्न की बात करें तो मेन पॉइंट यहीं पर आता है। अगर हम हिंदुस्तान पेट्रोलियम के चार्ट की बात करें तो यहां पर आप ये देखो, ये एक double bottom W pattern, reverse head and shoulder pattern, symmetrical और बेस बिल्डिंग पैटर्न, इसको कोई भी नाम दे दो, ये बहुत सारे नाम इसको दिए जा सकते हैं। और जो इसका ये हाई था, हाई था इसका 500 almost 488, right now it is quoting at 215। तो यहां से बहुत ऊपर जाने का इसमें स्कोप है। लेकिन अगर मैं इमीडिएट की बात करूं, प्री पेंडेमिक लेवल तक ये जाने की अगर बात करूं ना, तो प्री पेंडेमिक लेवल था यहां पर ये वाला <coughs> 327। तो 327 अगर 215 करंट प्राइस से अगर हम इसमें अपसाइड पोटेंशियल की बात करें तो ये आता है 52%, 51%। ये अपने आप में एक बहुत अच्छा पोटेंशियल है और खासतौर से ये कंपनीज का बिजनेस वापस से नॉर्मल होना शुरू हो गया है।
पेंडेमिक से पहले भी ये कंपनीज अच्छी खासी प्रेशर में थी और यहाँ से चलना शुरू होना भी था। और अगर हम बड़े लेवल पर देखें ना तो ये बहुत बड़ा सा डब्ल्यू पैटर्न है और बहुत बड़ा सा ये डब्ल्यू पैटर्न आपको ऐसे नजर आता है कि ये एक बना और ये बना और फिर ये आके ये इस तरीके से डब्ल्यू बन रहा है। और ये डब्ल्यू पैटर्न जब बनेगा तो एक्चुअल में जो इसने पहुंचना है वो यहीं तक पहुंचना है। तो यहाँ से 100% से भी ज्यादा का long term में यहाँ पर ग्रोथ का स्कोप है। लेकिन अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें तो शॉर्ट टर्म में भी ये अच्छा खासा यहाँ से 52% का ग्रोथ नजर आता है। सेकंड कंपनी की हम बात कर रहे हैं ओएनजीसी की। ओएनजीसी का मैं चार्ट आपको दिखाता हूँ, सेम पैटर्न यहाँ पर बन रहा है और सेम पैटर्न में अगर हम इसके प्री पेंडेमिक लेवल की बात करें तो 155 वाज द प्राइस. और अगर हम यहाँ से करंट लेवल से इसको देखें कि कितना इसमें अपसाइड पोटेंशियल है तो ये हमारा 70% अपसाइड पोटेंशियल है। ये एक बहुत अच्छे पैटर्न्स हैं। ये भी अगेन डब्ल्यू पैटर्न है, डब्ल्यू पैटर्न भी है, बेस बिल्डिंग पैटर्न भी है। ये ऊपर आया, नीचे आया और ये डब्ल्यू बनकर चलना शुरू हुआ। डब्ल्यू के बाद में फिर ये जो पिछला रेसिस्टेंस होता है ना, लास्ट रेसिस्टेंस होता है, वहां तक बिना झिझके, बिना किसी रुकावट के ये चीजें चली जाती हैं। और ये तो सिर्फ मिडवे तक की बात है, जो इसका हाई है वो तो 230 था, मैं वहां तक की अभी बात ही नहीं कर रहा हूं। मैं तो ये बात कर रहा हूं कि जहां तक ये फ्री फ्लो में ऊपर जा सकता है, जिस तरीके से ये जितने टाइम में नीचे आया था ना, उतने ही टाइम में ये चीज वापस जा सकती है। और अगर सॉरी ये ओएनजीसी नहीं है, ये आईओसी की मैं बात कर रहा हूं, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की। तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम की पहले हमने बात की जिसमें सेम पैटर्न था, और अभी हम उसके बाद बात कर रहे हैं इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की, ये भी सेम बिजनेस में है, तो दोनों की ही सेम बात है। और अगर हम इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की भी एक बार फाइनेंशियल को मोटा मोटा देख लें तो ये सिक्स के पीई पर ट्रेड कर रहा है, सेम बात है, बड़ा सस्ता ट्रेड कर रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो नेट प्रॉफिट वापस से पिछले दो क्वार्टर्स में आ गए हैं। और अगर हम ओवरऑल बात करें तो ओवरऑल में नेट प्रॉफिटेबिलिटी में जो मार्च 19 का प्रॉफिट था वो 17,000 करोड़ था, वापस से ट्रेलिंग 12 मंथ्स का ये वापस से प्रॉफिट में आना शुरू हो गया है। तो ये चीजें सारी वापस से अच्छी हैं। और अगर हम रिजर्व की बात करें, बोरोइंग की बात करें तो बोरोइंग यहाँ पर वापस से कम हो गई है, one hundred one lakh twenty nine thousand crore की बोरोइंग को कम करके 97,000 करोड़ कर दिया है, यानी कि इन्होंने 30,000 करोड़ से ज्यादा का लोन रिपेमेंट किया है। और अगर हम कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो भी इनका हमेशा पॉजिटिव ही रहा है, पिछले 2013 से लेकर अब तक कैश फ्लो हमेशा पॉजिटिव है। और जहां तक शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात है तो पब्लिक के पास जो इसके शेयर्स हैं वो बहुत ज्यादा नहीं हैं। इस twenty nine thousand, twenty nine percent में से फोर्टीन परसेंट, फाइव परसेंट यानी कि ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू परसेंट तो इसके कंपनीज के पास ही हैं बेसिकली। तो 29 में से अगर 22 यानी कि 7% सिर्फ और सिर्फ पब्लिक के पास हैं। चार्ट पैटर्न अपना बहुत अच्छा है। तो सेकंड चार्ट हमारा ये हो गया। थर्ड हमारा आता है यहाँ पर ओएनजीसी, ओएनजीसी में भी सेम चार्ट पैटर्न है और इसमें भी प्री पेंडेमिक लेवल की अगर हम बात करें इमीडिएट तो 148 was the pre pandemic level जो रेसिस्टेंस हम मान सकते हैं आज की डेट में। और अगर डब्ल्यू पैटर्न बनाने के बाद में ये अगर यहाँ से करंट प्राइस से ऊपर चलना शुरू होता है तो यहाँ से भी इसमें 60% का गेन है। और 60% की बात यह है कि अगर हम इसको डब्ल्यू पैटर्न देखें तो ये अच्छा सा प्यारा सा डब्ल्यू पैटर्न है और यहाँ से 60% का इसमें गेन नजर आता है। ओएनजीसी में भी अगर हम इसके वैल्यूएशंस की बात करें तो ओएनजीसी को अगर हम सर्च करते हैं तो इसकी बुक वैल्यू ही 167 है, करंट में ये 93 पर ट्रेड कर रहा है, तो ये तो यहाँ पर भी एक बहुत अच्छी बात है। और अगर इसके पीई रेशो की बात करें तो सिर्फ 7 के पीई पर है। देखो इस तरह की कंपनीज हमेशा वापस आती जरूर हैं और खासतौर से लास्ट रेसिस्टेंस पर तो पहुंच ही जाती हैं। पिछले दो जून क्वार्टर में इसमें माइनस था, लेकिन अभी सितंबर क्वार्टर में वापस से इसका प्रॉफिट वापस से आ गया है। तो हमें यही देखना है कि पेंडेमिक का इंपैक्ट क्या खत्म होना शुरू हो गया है, वो हम देख सकते हैं। आप किसी भी मॉल में चले जाओ, गाड़ियां खचाखच भरी हुई हैं, रोड पर ट्रैफिक जैम है और यही इनका मेन बिजनेस है। तो हम इसको एक्चुअल में विजुअलाइज कर सकते हैं कि आज की डेट में अभी वो इंपैक्ट रहा ही नहीं, किसी को कुछ नहीं है कि बाहर कोरोना है या कोविड है या कोई दूसरा आ, कुछ नया इसमें नया वायरस आने वाला है, कोई फर्क नहीं है। वापस से सारी चीजें नॉर्मल हो रही हैं, ट्रेलिंग 12 मंथ्स वापस से प्लस में है और आज तक का कंपनी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है ना, एक भी साल इसका माइनस में नहीं गया, सारा नेट प्रॉफिट है। बैलेंस शीट की भी बात करें तो अट्ठाईस हजार one lakh twenty eight thousand crore was the borrowing जो इन्होंने कम करके वन लाख थ्री थाउजेंड करोड़ कर दिया है, तो 25,000 करोड़ का इन्होंने लोन रिपेमेंट किया है और कैश फ्लो हमेशा से पॉजिटिव रहा है। और अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की भी बात करें तो पब्लिक के पास सिर्फ 14% है और उस 14% में से भी 7.8% एंड 2.45% यानी कि 10% तो कंपनीज के पास है, आपस में सिर्फ 4% पब्लिक के पास है। अब इतनी बड़ी कंपनी आप समझो ना, सिर्फ 4% पब्लिक के पास है, तो अगर हम ऑपरेटर्स की भी बात करें तो यार वो भी तो कहीं ना कहीं कमाएंगे ना। तो इस तरह के इतने चीप वैल्यूएशन पे जब बिजनेस वापस से नॉर्मल हो गया, वापस से प्रॉफिट आने शुरू हो गए हैं, तो ये भी तो शेयर प्राइस को खींचेंगे ना। तो 4% किसी तो अच्छे बड़े बंदे के पास होगा, किसी ग्रुप के पास होगा, वो भी तो कमाना यहाँ से चाहेंगे और गवर्नमेंट भी अपने स्टॉक्स को वापस से नॉर्मल करने की तरफ कभी तो ध्यान देगी। So this is one of the stock. उसके बाद में लास्ट मेरा है आज के दिन में ऑयल इंडिया लिमिटेड। इसका बिजनेस सेम ही है जो ओएनजीसी वाला है, ये भी ऑयल ही निकालते हैं। 4 के पीई पर चल रहा है और प्रमोटर्स के पास 56% इसकी हिस्सेदारी है जो कि गवर्नमेंट है एक्चुअल में, और बचा हुआ भी गवर्नमेंट के ही पास है। अगर हम सीधे शेयर होल्डिंग पैटर्न की इसकी बात कर लें एक बार फिर से, पब्लिक के पास जो शेयर्स हैं उनमें जो पब्लिक के पास दिखा रहे हैं वो भी गवर्नमेंट की ही कंपनीज के पास हैं। तो 30% में से 5%, 2%, 2% यानी कि 10% हो गया, 10 और 12, 22% यानी कि पब्लिक के पास एक्चुअल में सिर्फ 8% है। बाहर से देखने में नजर आता है 30% है, लेकिन एक्चुअल में सिर्फ 8% पब्लिक के पास है। और अगर बैलेंस शीट की बात करें तो बैलेंस शीट इनकी अच्छी है और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें, कैश फ्लो की बात करें तो लगातार कैश फ्लो पॉजिटिव है ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से। नेट प्रॉफिट की बात करें इसमें ईयर ऑन ईयर तो इनका एक भी साल माइनस में नहीं गया, ये अपने आप में अच्छी बातें हैं। क्वार्टरली अगर बात करें तो वापस से मतलब इसका तो पेंडेमिक के दौरान भी माइनस नहीं गया, इसने तब भी पैसे कमाए और प्रॉफिट में ही है। तो ये सारी चीजें अच्छी हैं। इसके भी चार्ट पैटर्न की एक बार बात कर लेते हैं। आ, साथ में और इसका कोड है अपना oil, oil India limited is the name and code भी इसका एनएससी का ऑयल है। तो आ, इसका प्री पेंडेमिक लेवल की अगर हम बात करें तो ये 173 आता है और करंट प्राइस से अगर इसमें अपसाइड पोटेंशियल की बात करें तो ये हमारा 56% आता है। ये सारे बहुत अच्छे पैटर्न्स हैं। अब ये चारों कंपनीज के अगर चार्ट को हम फिर से देख लें तो इनमें अपसाइड पोटेंशियल साफ-साफ नजर आता है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम में 51% और उसके बाद में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन में 71%, उसके बाद में ओएनजीसी में 59% और ऑयल इंडिया कॉरपोरेशन में, ऑयल इंडिया लिमिटेड में 62%। तो अगर हमें एक बुके बनाकर भी चलना है ना तो अपने टोटल पोर्टफोलियो का सपोज 10% हम इसमें लगाते हैं तो two and half percent, two point five percent इन चारों कंपनीज में लगा लें तो 10% हमारे टोटल पोर्टफोलियो का यहां लग जाएगा। और इसको अगर एक डेढ़ साल रखकर छोड़ दें तो मुझे नहीं लगता कि 50% से कम कभी भी मिलने वाले हैं। वैसे तो ये 6 महीने में भी हो सकता है, 7 महीने में भी हो सकता है, लेकिन अगर थोड़ा सा लंबा भी चल गया तो भी 60-70% ये एक साल में मिलने वाला है। लेकिन जब मैं ये सब बातें बोल रहा हूं तो ये चीज मैं बता दूं, मैं यहां पर आपको बिजनेस समझाने की बात कर रहा हूं कि कैसे हम नॉर्मल लाइफ में बिजनेस को समझ सकते हैं और नॉर्मल लाइफ में बिजनेस को समझ के हम चार्ट पैटर्न्स में उस चीज को देख सकते हैं, बैलेंस शीट में देख सकते हैं, उनकी वैल्यूएशन देख सकते हैं और विजुअलाइज कर सकते हैं कि जो फ्यूल कंजम्पशन है वो तो नॉर्मल हो गई है, लेकिन अभी शेयर प्राइस नॉर्मल नहीं हुआ है। तो जब कंजम्पशन नॉर्मल हो गई है तो शेयर प्राइस भी नॉर्मल हो जाएगा। और क्योंकि मार्केट में, शेयर मार्केट में ये दोनों चीजें एक साथ नहीं चलती तो तभी अपॉर्चुनिटी है। अगर ये चीजें साथ-साथ में चल रही होती तो ये प्राइस भी साथ में ऊपर आ चुका होता और हमें नहीं पता चलता कि इसमें लगा लेना चाहिए। तो ये सब चीजें मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अपना ड्यू डिलीजेंस करके ही पैसे लगाना। मैं यहां पर इस तरह की और वीडियोस आपके सामने लेकर आता रहूंगा जिससे हम अपने ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट स्किल्स को सॉलिड बना सकें, पॉलिश कर सकें, खूब सारे पैसे करा सके, कमा सके। ध्यान रखना, हम सबने मिलके 3 करोड़ फैमिलीज का पोर्टफोलियो 100 करोड़ तक लेकर जाना है। तो इसमें हमें आपकी क्या हेल्प चाहिए, मुझे आपकी क्या हेल्प चाहिए, बेसिकली हमने ज्यादा से ज्यादा लोगों को यहां पर लाकर जोड़ना है, उनको वीडियोस शेयर करनी है, उनको सब्सक्राइब कराना है, उनसे लाइक कराना है और उनको आदत डालनी है कि इस तरीके से हम सीखकर अपने पोर्टफोलियो को अच्छा कर सकते हैं, जहां पर अच्छी वैल्यूएशन है और फेयर प्राइस जो होना चाहिए और जो करंट प्राइस है उनमें जो बहुत अच्छा गैप है। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक इसमें इन्वेस्टमेंट करने की तैयारी करना, लेकिन अपने डिसीजन के बेस पे, मेरे कहने से नहीं। Thank you so much.